हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आप लोगों ने थर्सडे के दिन बढ़िया प्रॉफिट कमाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन यानी कि मंडे के दिन Bank Nifty और nifty के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे Bank Nifty और उसके बाद देखेंगे nifty. तो आप लोग देख सकते हैं हम Bank Nifty के चार्ट पर आ चुके हैं। थर्सडे के दिन यहाँ पर क्या हुआ, थर्सडे के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुली और उसके बाद एक रेंज के अंदर फंस चुकी थी। और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं ये वाला जो मूवमेंट था हम लोगों ने यहाँ पर कैप्चर किया था और बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिला थर्सडे के दिन। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन यानी कि मंडे के दिन Bank Nifty के अंदर कैसा मूव रह सकता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम पहले चलेंगे वनडे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वनडे के चार्ट पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो कल के दिन यानी कि मंडे के दिन bank Nifty gap up opening हो सकती है। तो अगर आप लोगों ने थर्सडे के दिन पी होल्ड कर रखा है तो यहाँ पर आप लोग हो जाइए सावधान। कल के दिन Bank Nifty 9:15 पर ओपन होगी, 9:20 में अपना पोजीशन को एग्जिट कर लें। अब चलिए, अब हम चलते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है, यानी कि कल के दिन मंडे के दिन Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर मंडे के दिन bank Nifty gap up opening होती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है इकतालीस हज़ार एक सौ तिरसठ का। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाई करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाई करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा इकतालीस हज़ार अस्सी का। और टारगेट की बात करें तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है सौ से लेकर के डेढ़ सौ पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद और इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है इकतालीस हज़ार एक सौ तिरसठ का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर पुट बिल्कुल भी नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है, इस लेवल तक वेट करना है, जो कि लेवल है इकतालीस हज़ार उनतालीस का, जो कि थर्सडे का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें, क्योंकि नेक्स्ट डे ट्रेड करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होता है ये। जब आप लोगों को यहाँ पर ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा चालीस हज़ार नौ सौ अस्सी का। और टारगेट की बात करें तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि लेवल होगा इकतालीस हज़ार एक सौ तिरसठ का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर मंडे के दिन यानी कि कल के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस का। अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। आप लोगों को पुट कब बाई करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा इकतालीस हज़ार का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है डेढ़ सौ से लेकर के दो सौ पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन यानी कि मंडे के दिन Bank Nifty इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद, जो कि लेवल है चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस का, और इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाई करना है। आप लोगों को कॉल कब बाई करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा चालीस हज़ार आठ सौ पचास का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि लेवल है थर्सडे का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें, जो कि लेवल है इकतालीस हज़ार उनतालीस का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर मंडे के दिन यानी कल के दिन Bank Nifty फ्लैट खुलती है, वो कौन सा जोन होगा? वो होगा ये वाला जोन, जो कि जोन होगा इकतालीस हज़ार एक सौ तिरसठ से लेकर के इकतालीस हज़ार उनतालीस के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर ना तो कॉल बाय करना है ना तो पुट बाई करना है, क्योंकि अगर इस जोन में कल के दिन यानी कि मंडे के दिन Bank Nifty खुलती है तो आप लोगों को फर्स्ट आवर के टाइम पर साइडवेज के अंदर फंसता हुआ दिख सकता है Bank Nifty. तो दोस्तों आशा करता हूं Bank Nifty की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन यानी कि मंडे के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। अब चलिए देख लेते हैं nifty50 का क्या हाल चाल है और कल के दिन यानी कि मंडे के दिन nifty50 के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं nifty50 के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों अब हम nifty50 के चार्ट पर आ चुके हैं। यहाँ पर क्या हुआ थर्सडे के दिन, यहाँ पर थर्सडे के दिन nifty50 गैप डाउन खुली और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बढ़िया मूवमेंट देखने को मिला। तो जिन्होंने एनालिसिस वीडियो को फॉलो किया होगा वो लोग थर्सडे के दिन बढ़िया प्रॉफिट बनाया होगा nifty50 के अंदर। अब चलिए अब हम दोस्तों चलते हैं पहले वनडे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों अब हम वनडे के चार्ट पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो कल के दिन यानी कि मंडे के दिन nifty50 गैप अप ओपनिंग हो सकती है। तो अगर आप लोगों ने थर्सडे के दिन पी होल्ड कर रखा है तो यहाँ पर आप लोग हो जाइए सावधान। कल के दिन यानी कि मंडे के दिन 9:15 पर nifty50 ओपन होगी, 9:20 में अपना पोजीशन को एग्जिट कर लें। अब चलिए अब हम चलते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों अब हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है कल के दिन यानी कि मंडे के दिन nifty50 के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों अगर कल के दिन यानी कि मंडे के दिन nifty50 गैप अप ओपनिंग होती है वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा ये वाला लेवल जो कि लेवल है 17,650 का। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाई करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाई करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,610 का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 60 पॉइंट का और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं।
अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन यानी कि मंडे के दिन nifty 50 इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है 17,650 का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कॉल बाई करना है। जब इस लेवल पर आएगी, जो कि लेवल है 17,602 का, जो कि थर्सडे का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें, क्योंकि नेक्स्ट डे ट्रेड करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होता है ये। जब आप लोगों को यहाँ पर ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 17,560 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि लेवल होगा 17,650 का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर मंडे के दिन यानी कल के दिन nifty 50 गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 17,553 का। अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाई करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 17,590 का। और टारगेट की बात करेंगे तो यहाँ पर अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का रह सकता है 50 पॉइंट का, और उसके बाद आप लोग वहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर मंडे के दिन यानी कल के दिन nifty 50 इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है 17,553 का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाई करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाई करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 17,515 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि लेवल होगा 17,602 का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन यानी कल के दिन nifty fifty फ्लैट खुलती है, वो कौन सा जोन होगा? वो होगा ये वाला जोन, जो कि जोन होगा 17,650 से लेकर के 17,602 के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर ना तो कॉल बाय करना है ना तो पुट बाय करना है, क्योंकि अगर कल के दिन यानी मंडे के दिन इस जोन में खुलती है nifty fifty तो आप लोगों को फर्स्ट आवर के टाइम पर फंसता हुआ दिख सकता है साइडवेज के अंदर। तो दोस्तों आशा करता हूं bank nifty और nifty की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन यानी कि मंडे के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा प्रेडिक्शन इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।